नमस्कार साथियों, मैं आपका मित्र आशीष तायल WCL संवाद की इस कड़ी में आपको मिलवाने जा रहा हूं Western Coalfields Limited के बल्लारपुर क्षेत्र के क्षेत्रीय महाप्रबंधक श्री सब्यसाची डे साहब से। सर, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार।
नमस्कार।
सर, हमारे WCL परिवार के सदस्यों को बल्लारपुर क्षेत्र के बारे में बताएं। क्षेत्र में कितनी खदानें हैं तथा वर्ष 2022-23 का उत्पादन लक्ष्य क्या है?
बल्लारपुर क्षेत्र में चार सब एरिया है, जिसमें छः ओपन कास्ट है, एक अंडरग्राउंड माइंस अभी रनिंग है, जिसमें बल्लारपुर सब एरिया में बल्लारपुर ओपन कास्ट माइन और बल्लारपुर अंडरग्राउंड माइंस है। सास्ती सब एरिया में सास्ती ओपन कास्ट माइंस है और साथ ही सास्ती में एक नई माइन चालू हुआ है, जुप्तला ओपन कास्ट माइन, जो अप्रैल से इस साल चालू हुआ है। पोनी टू सब एरिया है, जिसमें दो क्वेरी है, वो अकेले एक ही माइन है लेकिन दो क्वेरी उसमें है। और गौरी सब एरिया है, जहाँ पर गौरी पोनी मर्जर माइंस है और गौरी डीप माइंस है। हम लोग के एरिया का इस साल का जो लक्ष्य दिया गया, जो टारगेट है पचासी लाख पैंतालीस हज़ार टन, और शुरू से ही हम लोग अभी जो दो महीना बीता है तो हम लोग लक्ष्य से ऊपर ही है और पिछले साल से भी हम लोग ज़्यादा उत्पादन कर रहे हैं। देखिए, बल्लारपुर क्षेत्र के एक ऐसे क्षेत्र है जो ग्रोइंग एरिया है। पिछले दो साल से ये एक ट्रांजिशन फेज में है। कई माइंस का पीआर अप्रूव हो चुका है और हम लोग नया माइंस चालू किए हैं, जैसे कि पोनी टू माइंस दो साल के अंदर हम लोग जो उसका ईसी लिमिट है 3.25, उसको हम लोग पिछले साल ही अचीव कर चुके हैं। और इस साल तो उसका और एनहांसमेंट करने का बात चल रहा है कि 20% उसका प्रोडक्शन और एनहांस किया जाए। साथ ही हम लोग धुपतला माइंस जो बहुत लंबित था बहुत साल से, उस माइन को हम लोग इस साल हम लोग चालू कर लिए हैं। और आने वाले दिन में गौरी पोनी एक्सपेंशन जो 3.5 मिलियन टन्स का माइन है, कोशिश करेंगे इस साल का अंत या अगला साल उसको चालू कर लें। साथ ही सास्ती एक्सपेंशन माइन जो 2.5 मिलियन टन्स का माइन है, पहले 1.4, 1.5 मिलियन टन होता था, जिसको हम अगला साल 2.5 मिलियन टन तक ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। और आने वाले दिन में और एक पीआर हम लोग का अप्रूव है जो बल्लारपुर नॉर्थ वेस्ट, जिसका हम लोग अभी काम कर रहे हैं सेक्शन 4 के लिए, ये आने वाले दिन में 1.5 मिलियन टन्स का एक माइन आ रहा है, जिससे कि अपना इस एरिया क्षेत्र का प्रोडक्शन काफ़ी एनहांसमेंट होगा। साथ ही इस कंपनी को जो 75 मिलियन टन करना है 1 बिलियन टन टारगेट के लिए, ये एक बहुत महत्वपूर्ण हम लोग का एक योगदान रहेगा।
सर, समाज के प्रति अपने दायित्वों का निर्वहन करते हुए सीएसआर के तहत बल्लारपुर क्षेत्र द्वारा क्या कार्य किए गए हैं?
जैसे कि आप लोग जानते हैं कि पिछले दो साल से जो पैंडेमिक हुआ था कोरोना के चलते, यहाँ के भी जो लोकल विलेजर्स है और अपना एम्प्लॉयज़ भी काफ़ी कुछ त्रस्त हुए उसमें, और उसमें हम लोग हॉस्पिटल से बहुत ही अच्छा सेवाएँ यहाँ दिया गया। कोविड शुरू होने के पहले ही हम लोग पंद्रह बेड में ऑक्सीजन सप्लाई का हम लोग प्रोविज़न रखे थे। अपना एम्प्लॉयज़ जिसको उस टाइम जब बेड उड नहीं मिल रहा था तो जो सीरियस पेशेंट था उसका भी हम लोग बहुत अच्छे से यहाँ ट्रीटमेंट किए और इसमें हमारे डॉक्टर्स, हमारे पैरामेडिकल स्टाफ, इनको बहुत से देना चाहिए कि कोविड पीरियड में बहुत ही अच्छा ये लोग काम किए। हम लोग सी एस आर में जैसे पिछले पाँच साल में करीब करीब तीन करोड़ बाईस लाख रुपया हम लोग खर्चा किए। दो करोड़ रुपया तो हम लोग बल्लारपुर नगर परिषद को दिए हैं आर ओ प्लांट बैठाने के लिए। साथ ही जो आसपास का हम लोग विलेजेस है उसमें हम लोग रास्ता, school buildings repairing, time to time हम लोग मेडिकल कैंप, और कोविड टाइम में हम लोग इवन यहाँ जो माइग्रेटिंग वर्कर्स जो जा रहे थे उनका लिए भी हम लोग खाने का बहुत बंदोबस्त किए थे। बल्लारपुर क्षेत्र एक ऐसे क्षेत्र में था कि हम लोग सबसे पहले यहाँ पर वैक्सीनेशन सेंटर अपना हॉस्पिटल में चालू कराए, जो अपना स्टाफ द्वारा दिया गया पूरा WCL में।
सर, पर्यावरण के क्षेत्र में बल्लारपुर क्षेत्र द्वारा कौन से मुख्य कदम उठाए गए हैं?
बल्लारपुर क्षेत्र में आज तक सत्रह लाख का प्लांटेशन हम लोग कर चुके हैं, जो कि एक कार्बन सिंक भी है। इस साल हम लोग जो लक्ष्य रखे हैं बयासी हज़ार करीब प्लांटेशन। कुछ माइंस है जैसे पोनी टू माइंस है जिसमें C A Q M S install कर चुके हैं, एयर पोल्यूशन का जानकारी प्राप्त होता है उसमें। साथ ही हम लोग डस्ट सप्रेशन के लिए मोबाइल टैंकर्स हम लोग जानते हैं यहाँ पर सभी माइंस में मोबाइल टैंकर्स है। स्वीपिंग मशीन जो हायरिंग बेसिस में हम लोग यहाँ पर चालू किए हैं, जो पिछले तीन महीने से यहाँ पर चल रहा है। ट्रक्स यहाँ पर चलते हैं, वो जब भी स्टॉक से निकलेगा माइन से बाहर तो उसका टायर वॉश करके जाएगा, जिससे चलते जो रोड में जो हम लोग का डस्ट जमा होता है वो नहीं होगा। अभी टेंडरिंग स्टेज में है, सभी माइंस के लिए हम लोग उसका टेंडर किए हैं। कोल ट्रांसपोर्टेशन का रोड है उसका दोनों तरफ हम लोग इस साल लिए हैं कि बम्बू प्लांटेशन करेंगे, जिसके चलते कि जो डस्ट वहीं पर अरेस्ट हो जाए। वाटर पॉल्यूशन के लिए हम लोग सभी माइंस में जो माइन डिस्चार्ज करते हैं हम लोग वो सेडिमेंटेशन टैंक के थ्रू से सेटल होके क्लीन वाटर को हम लोग वहाँ पर देते हैं, जिससे पानी का जो पोल्यूशन है उसको हम लोग रोक पाते हैं। और सभी H E M M machines जो वॉशिंग होता है जिसमें ग्रीस ऑयल ये सब रहता है, उसको वॉशिंग के लिए E T P plant, effluent treatment plant सभी माइंस में है, उपलब्ध है। प्रेशर फिल्टर से जो माइंस से हम लोग निकलता है उस पानी को भी हम लोग अगल बगल के गांव में शुद्ध पानी देते हैं यहाँ से। और पोनी टू माइंस से एक प्रेशर फिल्टर है जिससे उनका एक तालाब है, शुद्ध पानी अपना माइंस का देते हैं जिस गांव में उसको यूटिलाइज़ करते हैं। सभी मेजर माइंस जो है उसमें रूफटॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग उपलब्ध है। आप जानते हैं जब बारिश के टाइम में जो पानी ऑफिसेज में ऊपर छत में जो जमा होता है पाइप के थ्रू से वो हम लोग एक बोरहोल के तरफ ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करते हैं।
सर, बल्लारपुर क्षेत्र में किस स्तर की चिकित्सा सेवाएं उपलब्ध हैं?
Ballarpur क्षेत्र में हमारे क्षेत्र में एक एरिया हॉस्पिटल है और दो डिस्पेंसरीज है। एरिया हॉस्पिटल 25 बेडेड का एक हॉस्पिटल है जिसमें सारे मेडिकल सुविधाएं उपलब्ध है। इसमें आईएमई, पीएमई की सुविधाएं यहाँ किया गया है। साथ ही यहाँ 12 एम्बुलेंस है और एक बीएलएस एम्बुलेंस भी है। बेहतरीन मेडिकल सुविधाएं देने के लिए अपना एम्प्लॉइज़ को अगर बाहर भी ट्रीटमेंट करने का ज़रूरत पड़े तो हम लोग उसको वहाँ पर भेजे हैं। अगल बगल के जो हमारा विलेजर्स है उनका भी चिकित्सा हम लोग करते हैं।
सर, WCL के मिशन सेहत के तहत बल्लारपुर क्षेत्र में क्या कार्य किए जा रहे हैं?
जैसे कि आप लोग जानते हैं कि मिशन सेहत सीएमडी साहब का एक ड्रीम मिशन है जिससे वर्कर्स का लिविंग स्टैंडर्ड को हम लोग अपग्रेड करना चाहते हैं और इसका तहत हम लोग कई कुछ काम कर चुके हैं। सभी कॉलोनीज में बी टाइप एवं सी टाइप जो क्वार्टर्स है इसमें बाहर से पेंटिंग और अंदर किचन का टाइल्स, वॉशरूम का टाइल्स, ये सब हम लोग सभी चेंज कर चुके हैं। सारे कॉलोनी का रूफ ट्रीटमेंट जो एपीपी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं पिछले साल। ड्रेनेज सिस्टम को हम लोग अपग्रेड किए हैं, पेवर्स ब्लॉक लगा रहे हैं वॉकिंग ट्रैक के लिए। इस साल हम लोग एक पार्क बनाने वाले हैं जिसमें ओपन जिम का प्रावधान रहेगा। एक ऑडिटोरियम का रेनोवेशन कर चुके हैं, एक चिल्ड्रन पार्क का भी रेनोवेशन कर चुके हैं। जितना रोड्स है उसका रिकारपेटिंग किए। हाँ, जहाँ तक हॉस्पिटल का अपग्रेडेशन का बात है, हम लोग एरिया हॉस्पिटल में काफ़ी कुछ काम किए हैं जिसमें सारे विंडोज़ जो पैनल था पहले पुराने उसको हम लोग चेंज करके एल्यूमिनियम पैनल्स लगाए हैं, मस्कीटो नेट्स लगाए हैं सभी हॉस्पिटल में। जितना वार्ड्स है सभी में एसी फिट फिट हम लोग किए हैं। पिछले साल सारे कॉलोनीज में लाइट फिटिंग्स पूरा रोड में हम लोग लगा चुके हैं। इस तरह हम लोग जो quality of living worker employees का है इसको और अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं।
सर, WCL के मिशन मुद्रा के तहत भविष्य की ज़रूरतों को देखते हुए क्षेत्र का ग्रीन एनर्जी या सोलर एनर्जी के क्षेत्र में क्या योगदान है, या कहें कि कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन को नेट जीरो करने के लिए क्या कार्य किए जा रहे हैं?
अन्य इनिशिएटिव जो हम लोग का साथ अपना एरिया में हम लोग लिए हैं, जैसे सोलर पैनल जो अपना जीएम ऑफिस के ऊपर में 60 किलोवाट का एक सोलर पैनल लगा हुआ है। बीरूर जो माइंस हम लोग अंडरग्राउंड माइंस पहले था वो बंद हो चुका, उसमें 40 हेक्टेयर ज़मीन हम लोग चिन्हित किए जहाँ सोलर प्लांट हम लोग लगाने का हम लोग प्लान किए हैं। साथ ही बल्लारपुर ओसीएम में जो पुराना डंप है उसका ऊपर इको पार्क बनाने के भी एक प्लानिंग हम लोग का चल रहा है। और मिशन मुद्रा के तहत हम लोग जो पुराने मशीन स्क्रैप में हम लोग बेच के पिछले साल तीन करोड़ पंद्रह लाख रुपए हम लोग कंपनी के लिए अर्जित किए हैं। इस साल हम लोग अभी तक दो करोड़ का स्क्रैप रेसिडुअल के लिए हम लोग बेचने के लिए उसका चिन्हित कर चुके हैं।
सर, संवाद के माध्यम से आप बल्लारपुर क्षेत्र के कर्मियों को क्या संदेश देना चाहते हैं?
इस संवाद कार्यक्रम के माध्यम से मैं अपना बल्लारपुर क्षेत्र में सारे वर्कर्स, सारे स्टाफ्स, सारे ऑफिसर को यही बोलना चाहूँगा कि अपना कंपनी के प्रति हम लोग सजाग रहे और जो भी टारगेट हम लोग को दिया गया है उसको हम लोग विद सेफ्टी, सेफ्टी के साथ, सेफ्टी के साथ कोई खिलवाड़ ना करे और उस टारगेट को हम लोग अचीव करें, अपना क्षेत्र का नाम एवं और कंपनी का नाम भी ऊंचा करें।
सर, आज के इस कार्यक्रम में आप हमारे साथ उपस्थित हुए, आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हमारे WCL परिवार के सदस्यों के साथ साझा की, इसके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। नमस्कार।
संवाद कार्यक्रम जो आप लोग चला रहे हैं उसको मैं हम लोग देखते रहते हैं और सभी वर्कर्स एवं स्टाफ्स एवं ऑफिसर्स इसको फॉलो करते हैं। एक बहुत ही अच्छा एक कार्यक्रम है जिससे कि हम लोग हर एक एरिया के बारे में हम लोग को जानकारी मिलता है, अपना कंपनी के बारे में जानकारी मिलता है और आने वाले दिन में हम लोग क्या करने वाले, जो फ्यूचर प्लानिंग है इसका बारे में भी हम लोग को जानकारी मिलता है। इससे कि अपना अपना सारे वर्कर, स्टाफ्स एवं एग्जीक्यूटिव्स ये लोग हमेशा अपडेटेड रहते हैं और इससे काफ़ी लाभान्वित हो रहा अपना कंपनी का।
थैंक यू सर. साथियों, WCL संवाद कार्यक्रम को आपने खूब सराहा, ढेर सारा प्यार दिया। इस कार्यक्रम को और अच्छा बनाने के लिए हम आपके सुझाव निरंतर आमंत्रित करते हैं। नमस्कार।